चटाई डिजाइन बनाने के लिए हमने यहाँ पे पेपर पेस्टिंग को ले लिया है। तो सबसे पहले हम ये बता दें फ्रेंड कि पेपर पेस्टिंग की लंबाई क्या होनी चाहिए और पेपर पेस्टिंग की चौड़ाई क्या होनी चाहिए। तो हमने जो यहाँ पे पेपर पेस्टिंग की चौड़ाई लिया है फ्रेंड वो दो इंच लिया है और हमने जो यहाँ पे पेपर पेस्टिंग की लंबाई लिया है फ्रेंड वो चौदह इंच लिया है। तो इस तरीके से आप ले लेंगे। और हमने कुर्ती का फैब्रिक में पेपर पेस्टिंग को चिपका लिया है और बिल्कुल सीधे हमने कटिंग कर लिया है। तो इसी तरीके से आप भी कटिंग कर लेंगे। अब मुझे क्या करनी है फ्रेंड कि हमने यहाँ पे कुर्ती का फैब्रिक का पहले ही पट्टी बना लिया है, तो इसी तरीके से पट्टी आप भी बनाएंगे। तो सबसे पहले पट्टी को इस तरीके से खोलकर हम दिखा देते हैं फ्रेंड कि हमने जो इसकी चौड़ाई लिया है फ्रेंड फैब्रिक का, वो हमने यहाँ पे दो इंची पक्का लिया है। जो फैब्रिक की लंबाई लिया है फ्रेंड यहाँ पे वो पौने तीन इंची पक्का लिया है। तो इसी तरीके से आप दो इंची चौड़ा पौने तीन इंची लंबा ले लेंगे और हमने आयरन से अच्छे तरीके से इस तरीके से फोल्ड कर लिया है। तो इसी तरीके से आप भी फोल्ड कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड कि इसी तरीके से आप बहुत सारा बना लेंगे। तो हमने बना लिया है। अब हम इस तरीके से पैच को रखेंगे और इस तरीके से रखने के बाद ऊपर से एक पट्टी को रखनी है और जब हम दूसरी पट्टी को लगाएंगे फ्रेंड तो बिल्कुल सटाकर लगाएंगे। इसी तरीके से पट्टी लगाते हुए हम पूरे पैच में चले आएंगे। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे प्रेस कर ले ताकि हमारी नए नए वीडियो को नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसी तरह से अब हम दूसरी साइड भी लप्पे सिलाई लगा लेंगे और अच्छे तरीके से पट्टी को हम बैठा लेंगे। सिलाई को लगाने के बाद अब हम पैच को इस तरीके से उल्टा कर लेंगे और उल्टा करने के बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक की हम कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद हमने यहाँ पे सलवार का फैब्रिक लिया है फ्रेंड और ये बिल्कुल उरेब है और हमने जो इसकी चौड़ाई रखा है वो एक इंची पक्का रखा है। तो इस तरीके से उरेब पट्टी को नीचे रख लेंगे और इस तरीके से आप पैच को ले लेंगे। इस तरीके से पैच को आप रखेंगे और पैच को रखने के बाद अब हम क्या करेंगे फ्रेंड कि बिल्कुल एक समान हम सिलाई लगाते हुए पूरे पैच में पट्टी को हम अटैच कर लेंगे। सिलाई को लगाने के बाद अब हम पैच को इस तरह से पलटेंगे और पट्टी को पलटने के बाद आप नाखून लगा लेंगे। नाखून लगाने के बाद अब हम क्या करेंगे फ्रेंड कि इस तरीके से पट्टी को हम फोल्ड करेंगे और इस तरीके से फोल्ड करने के बाद बिल्कुल एक समान हम पैपिन निकालते हुए पूरे पैच में हम चले आएंगे।
इसी तरीके से सेम स्टेप को फॉलो करते हुए दूसरी साइड भी हम पाइपिंग को निकाल लेंगे। तो फ्रेंड हमने पाइपिंग को निकाल लिया है। पाइपिंग को निकालने के बाद अब हमने दूसरी पट्टी लिया है फ्रेंड, जो कि सलवार का फैब्रिक का है। जितना चौड़ा उस वो वाले पट्टी हमने बनाया था दो इंची फैब्रिक का, तो दो इंची फैब्रिक का ये भी पट्टी बना हुआ उसी तरीके से। सबसे पहले मुझे इस तरीके से डालनी है। एक पट्टी को हम छोड़ते हुए इस तरीके से हम पट्टी को डाल लेंगे अच्छे तरीके से बिल्कुल। तो हमने एक पट्टी को अच्छे तरीके से लगा लिया है। अब जब हम दूसरी पट्टी को डालेंगे फ्रेंड तो बिल्कुल उसके अपोजिट हम डालेंगे। तब हमने नीचे से शुरू किया था तो इस बार हम ऊपर से ही शुरू करेंगे और फिर हम एक पट्टी को छोड़ते हुए इसी तरीके से पूरे में अच्छे तरीके से हम समा लेंगे। तो हमने बिल्कुल फिनिशिंग के साथ संभाल लिया है। अब हमने बाजू को ले लिया है। सबसे पहले आप बाजू को इस तरीके से आप ओपन कर लेंगे और ओपन करने के बाद बाजू को इस तरीके से आप उल्टा में रखेंगे और उल्टा में रखने के बाद अब हम पैच को ले लेंगे। हमारा बाजू में जितना भी दबाव होगा फ्रेंड बिल्कुल उतना ही दबाव लेकर इस तरीके से हम पैच को रखेंगे। हमने जो पैपिन बनाने के लिए सिलाई लगाया था बिल्कुल उसी सिलाई पर सिलाई लगाते हुए हम बाजू में पैच को अटैच कर लेंगे। अब हम बाजू को इस तरीके से सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद पैच को इस तरह से हम पलटेंगे और पलटने के बाद हमने पैपिन निकालने के लिए जो सिलाई लगाया था बिल्कुल उसी सिलाई पे सिलाई लगाते हुए पैच को बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हम बाजू में बैठा लेंगे। सिलाई को लगाने के बाद अब हम बाजू को रख देंगे। हमने यहाँ पे पेपर पेस्टिंग को लिया है फ्रेंड और ये डबल है, आप देख सकते हैं। और हमने जो इसकी चौड़ाई लिया है फ्रेंड वो साढ़े चार इंची लिया है और हमने जो इसकी लंबाई लिया है वो भी साढ़े चार इंची लिया है। इस तरीके से आप ले लेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे फ्रेंड के बीच में हम सेंटर का निशान लगाएंगे तो आप सवा दो इंची पे इस तरीके से आप निशान लगा लेंगे। निशान को लगाने के बाद इस तरीके से स्केल को रखकर आप निशान लगाएंगे। फिर हम दूसरी साइड भी इसी तरीके से निशान को लगा लेंगे। अब हम निशान पर कटिंग कर लेंगे। निशान पे कटिंग करने के बाद बाहर में क्वार्टर इंची का मार्जिन लेते हुए एक्स्ट्रा पेपर पेस्टिंग की आप कटिंग कर लेंगे। हम पैच को कुर्ती का फैब्रिक में चिपका लेंगे। तो फ्रेंड हमने कुर्ती का फैब्रिक में चिपका लिया है और क्वार्टर इंची का मार्जिन लेते हुए कटिंग भी कर लिया है। अब हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इस तरीके से फोल्ड करने के बाद सिलाई लगाते हुए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हम पूरे पैच में चले आएंगे। सिलाई को लगाने के बाद अब हम बाजू को लेंगे। बाजू को आप इस तरीके से रख लेंगे और आयरन से हमने सेंटर क्रीज अच्छे तरीके से बना लिया है तो इसी तरीके से आप भी बना लेंगे। अब हम पैच को इस तरीके से बिल्कुल सेंटर में हम रखेंगे और इस तरीके से रखने के बाद सबसे पहले मुझे एक सेंटर सिलाई लगानी है ताकि हमारा पैच इधर उधर ना जा सके। फिर हम इस तरीके से बाजू को घुमा लेंगे और घुमाने के बाद पेपर पेस्टिंग में बिल्कुल सटाते हुए हम पूरे पैच में सिलाई को लगा लेंगे।
सिलाई को लगाने के बाद बाजू को इस तरह से बराबर कर लेंगे और बराबर करने के बाद क्वार्टर इंची का मार्जिन लेते हुए पूरे पैच में हम कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद सबसे पहले आप इस तरीके से कट लगाएंगे और जब आप कट लगाएंगे फ्रेंड तो आपका सिलाई कटनी नहीं चाहिए, इस चीज़ का आप ध्यान देंगे। अब हम बाजू को इस तरह से उल्टा कर लेंगे और हम पैच को पलट लेंगे और पैच को पलटने के बाद अच्छे तरीके से आप पैच के ऊपर प्रेस लगा लेंगे। तो फ्रेंड हमने यहाँ पे प्रेस को लगा लिया है। प्रेस लगाने के बाद अब हमने यहाँ पे एक पेपर लिया है। पेपर को इस तरीके से रखेंगे और बाजू को इस तरीके से आप रखेंगे और बिल्कुल सटाकर हम पूरे पैच में निशान को लगा लेंगे। निशान को लगाने के बाद हमने यहाँ पे पट्टी बना लिया है फ्रेंड, सलवार का फैब्रिक का और कुर्ती का फैब्रिक का दोनों का। तो सबसे पहले हम बता दें फ्रेंड कि हमने जो यहाँ पे फैब्रिक को जो चौड़ाई लिया था यहाँ पे फ्रेंड वो आप देख सकते हैं कि हमने डेढ़ इंची लिया था और आयरन से अच्छे तरीके से फोल्ड कर लिया था। तो इसी तरीके से आप भी कर लेंगे। अब हम इस तरीके से पैच को रखेंगे और बीच में इस तरीके से पट्टी को रखेंगे और फिर हम एक इंची एक्स्ट्रा लेते हुए कटिंग कर लेंगे। अब मुझे क्या करनी है फ्रेंड कि हमने जो निशान लगाया था निशान से हाफ इंची बाहर से ही मुझे स्टिचिंग करनी है, क्योंकि मेन निशान पे ही पैच को मुझे बैठानी है बाजू के अंदर। तो बिल्कुल इसी तरीके से निशान से बाहर आप सटाते हुए पट्टी को रखेंगे और क्वार्टर इंची का मार्जिन लेते हुए आप सिलाई लगाएंगे। अब मुझे दूसरी पट्टी को लेनी है और एक पट्टी को छोड़ते हुए इस तरीके से हम अच्छे तरीके से समा लेंगे। तो बिल्कुल इसी स्टेप को फॉलो करते हुए हम पूरे में समा लेंगे पट्टी को। तो फ्रेंड हमने पूरे में समा लिया है। अब हम बाजू को लेंगे। बाजू को लेने के बाद अब हम क्या करेंगे फ्रेंड कि पैच के ऊपर इस तरीके से बिल्कुल सेंटर में बैठाकर हम रख लेंगे और रखने के बाद लप्पे सिलाई लगाते हुए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ बाजू में हम इस पैच को अटैच कर लेंगे। अटैच करने के बाद अब हम बाजू को इस तरीके से उल्टा कर लेंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक की हम कटिंग कर लेंगे। तो हमने कटिंग कर लिया है। अब हमने यहाँ पे loop patti बना लिया है फ्रेंड। यदि आपको अगर loop patti नहीं बनाना आता है फ्रेंड तो हम वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप वहाँ से loop patti बनाना सीख लेंगे।
अब हम इस तरीके से पट्टी को रखेंगे पैच के ऊपर और लप्पे सिलाई लगाते हुए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हम पट्टी को लगाएंगे। और जब आप कोन पे जाएंगे फ्रेंड तो अच्छी तरीके से इस तरीके से आप मोड़ लेंगे और मोड़ने के बाद बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हम कोन निकालेंगे, क्योंकि कोन अगर आपका फिनिशिंग नहीं निकलता है फ्रेंड तो इससे फिर बाजू की खूबसूरती ख़राब हो जाएगी। तो इस चीज़ का आप काफ़ी बारीकी से ध्यान देंगे। फिर हम हाफ इंच का एक्स्ट्रा पट्टी लेते हुए कटिंग कर लेंगे और फिर लास्ट में यहाँ पे इस तरीके से हम फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड करने के बाद फिर हम सिलाई को लगाएंगे। और यहाँ पे मुझे कट नहीं करनी है फ्रेंड, लप्पे चले आएंगे और दूसरी साइड भी हम सिलाई लगाकर बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हम पट्टी को बैठाएंगे। पट्टी को लगाने के बाद अब हम बीच में एक फैब्रिक बटन लगा लेंगे। तो फ्रेंड हमने यहाँ पे फैब्रिक बटन लगा लिया है, इससे बाजू की खूबसूरती बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुकी है फ्रेंड, आप देख सकते हैं। Thanks for watching.